Hello friends, welcome to my YouTube channel large animal vet. आज हम बात करेंगे वेटरनरी फील्ड में यूज़ में लिए जाने वाले दो ऐसे एंटीबायोटिक के बारे में जिसका वेटरनरी फील्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो वो दोनों एंटीबायोटिक है, जैसा कि आप मेरे हाथ में ये पहला एंटीबायोटिक देख रहे हैं, ये है सिफोटैक्सिम सोडियम जो कि टैक्सिम नाम से है और ये एक ग्राम का प्रिपरेशन है। तो ठीक उसी तरह से दूसरा एंटीबायोटिक जो है ये है सेफ़टीओफर सोडियम, ये भी एक ग्राम का प्रिपरेशन है। ये दोनों एंटीबायोटिक थर्ड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन है और इनका वेटरनरी फील्ड में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो आज हम बात करेंगे कि ये दोनों एंटीबायोटिक कौन से कौन से पशुओं में, कौन से कौन से डिसीज़ में और कितनी डोज रेट में इसका यूज़ किया जाता है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल वाला आइकन दबाकर ऑल वाला ऑप्शन भी चुनें ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंजेक्शन सिफोटैक्सिम सोडियम की। तो जैसा कि आप ये मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये वेट सेफ्टी नाम से ऐश्वर बायोटेक का है और ये जो इंजेक्शन है वो एक ग्राम का है। तो ये इंजेक्शन की पैकिंग हमें कुछ इस तरह से देखने को मिलती है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। तो ये एक ग्राम का इंजेक्शन है और इसके साथ में ये 20 एम एल का स्टराइल वाटर है जो कि इस पाउडर में मिलाने के लिए दिया गया है। इसके साथ साथ हमें ये जो आप देख रहे हैं 20 एम एल की एक सिरिंज भी आती है और साथ ही में ये 16 गॉज की एक निडल भी आती है। Ceftiofur sodium third generation cephalosporin group का एक एंटीबायोटिक है जो कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम है और बैक्टीरियोसाइडल है, यानी कि बैक्टीरिया को किल करने वाला, बैक्टीरिया को मारने वाला एंटीबायोटिक है। और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ये मतलब कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों बैक्टीरिया पर काम करने वाला ये एंटीबायोटिक है। अगर हम इस सेफ़टीओफर सोडियम इंजेक्शन के रेंज की बात करें, यानी कि जैसे कि ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों भी तरह के बहुत सारे बैक्टीरिया पर काम करता है, तो जो ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है उसमें Pasteurella multocida, Pasteurella haemolytica, Haemophilus somnus, Fusobacterium और एक्टिनोबैसिलस, इन तरह के ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया पर काम करता है। और साथ ही में जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है तो वह स्टेफाइलोकोकस है, स्ट्रेप्टोकोकस है और एक्टिनोमाइसिस, इन ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया पर भी ये अच्छी तरह से काम करता है। तो सेफ्टियोफर सोडियम इंजेक्शन का उपयोग हम खास करके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है वहाँ पर ये ड्रग ऑफ चॉइस का काम करता है। तो जैसे कि निमोनिया है, हिमोरेजिक सेप्टिसेमिया है, तो वहाँ पर सेफ्टियोफर सोडियम इंजेक्शन का हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जैसे कि मेट्राइटिस का केस है तो मेट्राइटिस के केसेस में भी सेफ्टियोफर सोडियम का बहुत अच्छा रिजल्ट है। इसके साथ साथ जैसे कि पायोमेट्रा का केस है, यूटेरस में इन्फेक्शन हो गया है, पस हो गया है, इन्फ्लेमेशन हो गया, तो ऐसी कंडीशन में भी हम इस इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम जैसे कि फुट रॉट का केसेस होता है तो फुट रॉट के केसेस में भी हम सेफ्टियोफर सोडियम का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी उपयोग कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं इसके डोज रेट के बारे में। तो सेफ्टियोफर सोडियम का डोज रेट जो है वो 1.1 mg से लेकर 2.2 mg पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से इसको लगाना होता है। और इसका जो रूट है वो इंट्रामस्कुलर और सबकट, ये दो रूट से हम इस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। इस इंजेक्शन का आईवी रूट नहीं है। और बात रही प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं, तो ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ है। इसके साथ साथ जो यंग ग्रोइंग एनिमल है उनमें भी ये इंजेक्शन सेफ है। तो अब हम बात करते हैं इंजेक्शन सिफोटैक्सिम सोडियम की। तो जैसा कि आप ये मेरे हाथ में इंजेक्शन देख रहे हैं टैक्सिम नाम से, ये एक ग्राम का प्रिपरेशन है। तो ये इंजेक्शन थर्ड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन है, जो कि एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है और बैक्टीरियोसाइडल है। मतलब कि ग्राम पॉजिटिव ग्राम निगेटिव दोनों बैक्टीरिया पर काम करने वाला एंटीबायोटिक है और बैक्टीरिया को मारने वाला एंटीबायोटिक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक ग्राम का टैक्सिम का इंजेक्शन है और इसके साथ ये पाँच एम एल का स्टराइल वाटर आता है। अगर हम सिफोटैक्सिम इंजेक्शन के एंटी माइक्रोबियल स्पेक्ट्रम की बात करें तो ये एंटीबायोटिक जो एरोबिक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होते हैं तो उनके अगेंस्ट ये बहुत ही अच्छा काम करता है। जैसे कि ई कोलाई है, साल्मोनेला है, प्रोटियस है, क्लेबसिला है, पास्चुरेला है, एंटरोबैक्टर है, हीमोफिलस है, बॉर्डेटेला है, मोरेक्सेला है और एक्टिनोबैसिलस है। इसके साथ साथ जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं जैसे कि स्ट्रेप्टोकोक्का, स्टेफाइलोकोक्का और बैसिलस, तो इनके अगेंस्ट भी ये काम करता है। और कुछ जो अनएरोबिक बैक्टीरिया है जैसे कि क्लोस्ट्रीडियम, फ्यूजोबैक्टीरियम और बैक्टेरॉइड्स, तो इन पर भी ये काम करता है। तो सिफोटैक्सिम सोडियम जो इंजेक्शन है, जो सॉल्ट है, वो ड्रग ऑफ चॉइस है मेनिंजाइटिस के केस में। जहाँ पर बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस होती है वहाँ पर ये सिफोटैक्सिम इंजेक्शन जो है वो ड्रग ऑफ चॉइस है। इसके साथ साथ जैसे कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, तो यूरिनरी ट्रैक्ट में कहीं पर भी अगर इन्फेक्शन होता है जिसकी वजह से पशु को बर्निंग मिक्चुरेशन होता है, यूरिनेशन करने में डिफ़िकल्टी होती है, तो ऐसी कंडीशन में भी हम इस सिफोटैक्सिम का यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन है पशु में, जैसे कि डायरिया है, इंटेस्टाइन में कोई इन्फेक्शन हो गया है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित जो भी इन्फेक्शन है तो उसमें भी हम इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो जॉइंट्स इन्फेक्शन होते हैं, जहाँ पर जोड़ों में सूजन आ गई हो, पशु को चलने फिरने में तकलीफ हो रही हो, पशु लंगड़ा कर चल रहा हो, तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ पर जॉइंट में इन्फेक्शन हो सकता है तो वहाँ पर भी हम इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं और स्किन में इन्फेक्शन होता है, अगर पशु को कहीं पर भी ज़ख्म हो गया हो या स्किन पर कहीं इन्फेक्शन हुआ है, ज़ख्म हुआ है, वहाँ पर सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, तो ऐसे केसेस में भी हम इस एंटीबायोटिक का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, तो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी हम इस एंटीबायोटिक का यूज कर सकते हैं। इसके अलावा जो मस्टाइटिस होता है, तो मस्टाइटिस के केस में भी हम इस एंटीबायोटिक को यूज कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं सिफोटैक्सिम इंजेक्शन के डोज रेट के बारे में। तो रूमिनेंट में इसका जो डोज है वो 15 से 20 एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से हम इसको आईवी या आईएम रूट से लगा सकते हैं। और अगर हम डॉग और हॉर्स यानी कि जो सिंपल स्टमक एनिमल होते हैं उनमें अगर इसके डोज रेट की बात करें तो 20 टू 40 एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से हम इंट्रामस्कुलर और आईवी दोनों रूट से इसको लगा सकते हैं। और रही बात प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं, तो यह इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ है। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।